कोई बढ़िया recharge portal चाहिए तो आप लोग क्या करते हैं, डायरेक्टली आप प्ले स्टोर पर जाते हैं, recharge portal लिखकर सर्च कर देते हैं और आपके सामने में काफ़ी सारे recharge portal ऐप्स आ जाती है और आप लोग कंफ्यूज पड़ जाते हैं, भाई मुझे कौन सी ऐप्स चाहिए और कौन सी ऐप कमीशन बढ़िया मिलेगा, Best कमीशन मिलेगा। और उसके बाद आप लोग कंफ्यूज में पड़ने के बाद आप लोग क्या करते हैं, डायरेक्टली आप यूट्यूब को ओपन करते हैं और यूट्यूब के अंदर आप वो भी सर्च कर देते हैं कौन सी बढ़िया recharge portal या फिर recharge portal लिखकर सर्च कर देते हैं, तो फिर भी आपका सामने में करोड़ों वीडियोस आ जाती है। लेकिन फ्रेंड आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी एप्लीकेशन लाया हूं जो आप लोगों के लिए एक Best recharge portal साबित हो सकता है, क्योंकि आज का पहले इस एप्लीकेशन के बारे में आपने वीडियो नहीं देखा होगा। तो दोस्तों आज का जो एप्लीकेशन है recharge portal है, इस एप्लीकेशन के थ्रू आप हाईएस्ट कमीशन लेकर आप बेफिक्र होकर काम कर सकते हैं। तो चलिए आज का जो recharge portal है इसके बारे में बात करते हैं। उससे पहले इंपॉर्टेंट बात है, अगर आपने अभी तक Karmakar YouTube helpline channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा देना। उसके साथ साथ अगर आपको वीडियो बढ़िया लगा तो लाइक कमेंट करके मुझे बताने का कोशिश करना भाई वीडियो कैसा लगा। तो आज का जो recharge portal है इसके तरफ आगे बढ़ते हैं। अगर आपका एक दुकान है या फिर आपके पास काफ़ी सारे लोग Recharge करने के लिए आते हैं तो इस ऐप को यूज़ करके आप अच्छी खासी बेनिफिट अर्न कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड आज का जो recharge portal है इसका नाम देख सकते हैं Payicon है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लिंक से ही डाउनलोड करने का कोशिश करें क्योंकि आप लोग गलत एप्लीकेशन में चक्कर में नहीं पड़ोगे। दोस्तों लिंक के ऊपर प्रेस करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको क्या करनी है, सिंपल सी बात भाई, इसको आपको डाउनलोड करनी है। डाउनलोड करने के बाद क्या क्या करना पड़ेगा पूरा प्रोसेस मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाने का कोशिश करता हूँ। फाइनली डाउनलोड हो रही है। डाउनलोड होने के बाद इसको जब ओपन करते हैं आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, जो परमिशन का आपको अलाउ करनी है, जो कॉन्टैक्ट का परमिशन लेता है। अलाउ करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके की इंटरफेस आ जाती है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे सिंग अप करना पड़ेगा। दोस्तों सिंग अप करने के लिए आपको यहाँ पर तीन तीन अकाउंट मिल जाती है, जैसे retailer, distributor and super distributor. अगर Retailer आईडी बनाते हैं तो खुद से आप यहाँ पे नीचे सिंग अप now के ऊपर प्रेस करके Retailer आईडी बना सकते हैं यहाँ से, और एक्टिव करने के लिए कस्टमर सपोर्ट से बात करना पड़ेगा। एंड अगर आप directly retailer I D customer support से ही कॉल करके लेते हैं तो आपको एक्टिव करने का जरूरत नहीं पड़ेगा, इंस्टेंटली एक्टिव करके ही देगा। अगर आप डिस्ट्रीब्यूटर या फिर सुपर डिस्ट्रीब्यूटर चाहते हैं तो कस्टमर सपोर्ट से बात करके अपना आईडी ले सकते हैं। क्लियर हो गया। अब मेरा एक Retailer आईडी है, मैं जिसको ओपन करता हूँ, आगे का प्रोसेस आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड फाइनली मेरा जो Retailer आईडी है वो लॉगिन हो चुकी है। अब आपको यहाँ पे कुछ प्रोसेस है जो मैं आपको समझाने का कोशिश करूँगा, सर्विसेज वगैरह समझाने का कोशिश करूँगा। तो सबसे पहले बात हो जाती है यहाँ पर पहले आपको व्हाट्सअप सपोर्ट का बटन दिख जाती है, जिसके ऊपर प्रेस करके व्हाट्सअप के द्वारा कॉन्टैक्ट करके आप इस एप्लीकेशन का जो कस्टमर सपोर्ट है उससे बातचीत कर सकते हैं। यहाँ पर सर्विसेज देख सकते हैं, mobile recharge, D T H recharge, postpaid electricity, ये सब ये सब सर्विसेज आप बहुत ही आसानी से यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अगर पहले मैं सर्विसेज यूज करके आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको एक Recharge करके टेस्ट करके दिखा देता हूँ, क्योंकि आप लोग क्या करते हैं कि आप Recharge करके दिखाओ, काफ़ी बार मैसेज करते हैं। जैसे अगर मोबाइल Recharge करनी है तो प्रीपेड का ऊपर आपको दबानी है, दबाने के बाद अपना ऑपरेटर को सिलेक्ट करनी है। ऑपरेटर सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे एंटर the number करना पड़ेगा। पहले अपना नंबर को एंटर करना पड़ेगा। ये सब तो पता है, फिर भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। नंबर एंटर करने के बाद उसका कितना रुपया आपको Recharge करना है वो एंटर कर सकते हैं। मैं आपको दिखाने के लिए दस रुपया कर रहा हूँ, चाहो तो आप उसका ब्राउजर प्लान भी देखकर Recharge कर सकते हो, ऑफर वगैरह देखकर Recharge कर सकते हैं। Then enter the amount, proceed to recharge, then continue. Continue करने के बाद ये थोड़ा सा लोडिंग लेगा और देखते हैं कितना टाइम लेता है। मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि भाई ये Recharge जो है ना, ये Recharge आपके इंटरनेट क्वालिटी के ऊपर निर्भर करता है कितना तेज़ी से होगा। मतलब इंटरनेट क्वालिटी आपका सही रहेगा तो जैसे देख सकते हैं कितना इंस्टेंटली मेरा Recharge हो गया। अपना कमीशन कट कर, यहाँ पे मेरा बीस रुपया था, अभी दस रुपया चालीस पैसा है, यानी कि मुझे अभी कमीशन चार परसेंट मिल गया। अब कमीशन भी काफ़ी बढ़िया है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो सर्विसेज ये सब जो कितना बढ़िया है सर्विसेज देख लिया, कितना तेज़ी से होता है। तो, तो इस बार हम बात कर लेते हैं कमीशन का, और कमीशन कैसा है, कमीशन भी तो आपको देखना जरूरी है। तो चलिए कमीशन चार्ट के ऊपर आगे बढ़ते हैं। फिलहाल तो आप अपना कमीशन यहाँ से देख सकते हैं, अपना कमीशन के ऊपर प्रेस करके अपना कमीशन आप देख सकते हैं। यहाँ पे कमीशन के ऊपर दबाकर अपना कमीशन प्रीपेड का देखना तो प्रीपेड पे देख सकते हैं। एयरटेल पे ढाई परसेंट, बी एस एन एल पे आपको चार परसेंट एंड अनदर सर्विसेज जैसे वोडा, जियो, आइडिया पे तीन परसेंट। और उसके बाद अगर DTH पे आती है तो DTH पे ऑल DTH तीन परसेंट, डिश टीवी पे साढ़े तीन परसेंट, बाकी का सभी तीन परसेंट है। अब दोस्तों ये तो रहा Retailer का कमीशन, लेकिन डिस्ट्रीब्यूटर या फिर सुपर डिस्ट्रीब्यूटर इसका कमीशन अलग है, ज़्यादा है। तो चलो उसके भी बारे में हम आपको दिखा देते हैं। तो दोस्तों डिस्ट्रीब्यूटर का कमीशन लिस्ट आपको यहाँ डिस्प्ले पे दिख रहा है, लेकिन डिस्ट्रीब्यूटर आईडी लेने के लिए आपको निन्यानवे रुपीज़ के चार्ज देना पड़ेगा और इस पे आपको कमीशन मिलेगा Vodafone पे साढ़े तीन परसेंट, आइडिया पे साढ़े तीन परसेंट एंड बी एस एन एल पे साढ़े चार परसेंट, जियो पे साढ़े तीन परसेंट, एयरटेल पे आपको two point seventy five and all D T H साढ़े तीन परसेंट। उसके बाद सुपर डिस्ट्रीब्यूटर, सुपर डिस्ट्रीब्यूटर लेने के लिए आपको थोड़ा चार्ज पे करना पड़ेगा, दो सौ निन्यानबे रुपीज़ पे करना पड़ेगा और आपको कमीशन मिलेगा वोडा, आइडिया, जियो पे चार परसेंट, बी एस एन एल पे पाँच परसेंट, एयरटेल पे तीन percent and all D T H आपको चार परसेंट करके मिलेगा कमीशन। तो कमीशन लिस्ट भी काफ़ी बढ़िया था, आप इस पर काम कर सकते हैं। अब आप एक अब एक और बात रही कि भाई इस पे मनी लोड कैसे ले। मनी लोड लेने के लिए आपको यहाँ पर साफ साफ ऐड मनी का एक बटन दिख रहा है, जिसके ऊपर प्रेस करके एंटर the amount सौ रुपया से स्टार्ट कर सकते हैं। एंटर the amount करके आप अपना यू पी आई ऐप्स काफ़ी सारे ऑप्शन हो जा, ऑन हो जाती है, किसी भी एक जो आपका मर्जी उसको सिलेक्ट करके आप बहुत ही आसानी से ऐड मनी कर सकते हैं। No problem, no pending issues. आशा करता हूँ आपको क्लियर समझ में आ गया। फिर भी कोई प्रॉब्लम होता है तो मुझे कमेंट कर सकते हैं, या फिर इसका व्हाट्सअप चैट का बटन है इससे बात कर सकते हैं, या फिर और भी काफ़ी सारे बटन है, आप इसको स्टेटमेंट वगैरह चेक कर सकते हैं।